Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम इस वीडियो में बनाएँगे हॉल्टर नेक वाली कुर्ती, जिसके लिए मैंने यहाँ पे फैब्रिक लिया है दो मीटर से थोड़ा सा ज़्यादा और यहाँ पे मैंने इसे फोर फोल्ड में रख लिया है। अब सबसे पहले मैं ऊपर से अपने फैब्रिक को बराबर करने के लिए एक स्ट्रेट लाइन खींच लूँगी। इस तरीके से। लाइन खींचने के बाद अब मैं यहाँ पे अपने शोल्डर का मार्क लगाऊँगी। मेरे मेज़रमेंट में शोल्डर है फोर्टीन, तो मैं उसका हाफ करके यहाँ पे सेवन पे निशान लगाऊँगी। सेवन पे निशान लगाने के बाद यहाँ से हम हाफ इंच नीचे जाएँगे शोल्डर स्लोप के लिए और उसके बाद हम राउंड आर्म होल लेंगे। राउंड आर्म होल है हमारा फोर्टीन, तो यहाँ पे भी मैं सेवन पे निशान लगाऊँगी और इसे सीधी लाइन से ड्रॉ कर लूँगी। अब हम निशान लगाएँगे शोल्डर टू वेस्ट। हमारा शोल्डर टू वेस्ट लेंथ है फोर्टीन। मैं यहाँ पे वन इंच एक्स्ट्रा लूँगी सिलाई करने के लिए, तो यहाँ पे मैं फिफ्टीन पे निशान लगाऊँगी और इसे भी मैं स्केल से सीधे लाइन से ड्रॉ कर लूँगी। यहाँ से भी हम अच्छे से नाप लेंगे, हमारा फिफ्टीन आना चाहिए। अब हम अपना राउंड बस्ट लेंगे। राउंड बस्ट है हमारा थर्टी टू, तो इसका वन फोर्थ करेंगे, एट आएगा और डेढ़ इंच का इसमें हम मार्जिन ले लेंगे। तो हम यहाँ पे नाइन पॉइंट फाइव पे निशान लगाएँगे। राउंड वेस्ट है हमारी ट्वेंटी एट, तो मैं यहाँ पे सेवन पे निशान लगाऊँगी। ट्वेंटी एट का वन फोर्थ सेवन और इस पे मैं डेढ़ इंच का मार्जिन ले लूँगी, तो मैं एट पॉइंट फाइव पे निशान लगाऊँगी और इसे हम ऊपर लाइन से मिला लेंगे इस तरीके से। अब मैं राउंड आर्म होल के लिए निशान लगाऊँगी। सबसे पहले मैं यहाँ से वन इंच ऊपर पे एक निशान लगाऊँगी और उसके बाद जो हमारे राउंड आमोल वाली लाइन है, इसे मैं नाप लूँगी और बीचों बीच पे एक निशान लगाऊँगी। इस तरीके से यहाँ से मैं शेप दे दूँगी इसको। और फ्रंट के लिए हम यहाँ से वन इंच अंदर आएँगे और इसे हम ऊपर स्ट्रेट मिला लेंगे, जो हमारी राउंड आमोल वाली लाइन है, उससे हम सीधे से मिला लेंगे। और उसके बाद हम इस लाइन से भी ऊपर वन इंच अंदर आएँगे। इस लाइन को भी हम नापेंगे और बीचों बीच पे एक निशान लगा के यहाँ से हम फ्रंट आर्म होल के लिए शेप देंगे इस तरीके से। अब जो मैं यहाँ पे विड्थ लूँगी नेक की, वो मैं लूँगी थ्री इंच। यहाँ पे मैं थ्री इंच पे निशान लगाऊँगी और नेक की जो मैं गहराई लूँगी वो मैं लूँगी सिक्स। तो यहाँ पे सिक्स पे निशान लगाऊँगी और विड्थ हमारी रहेगी थ्री इंच। इस तरीके से हम नाप लेंगे इसे अच्छे से। हमारा फैब्रिक इधर उधर नहीं होना चाहिए, ये हमारा बिल्कुल थ्री आना चाहिए इस तरीके से। और अब मैं यहाँ पे एक बॉक्स बना लूँगी। यहाँ से मैं एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करूँगी, इसे हम कट कर लेंगे और यहाँ से ऊपर हमारी स्ट्रैप्स लगेंगी, सो हम इसे कट कर लेंगे यहाँ पे। शोल्डर स्लूप के लिए हम हाफ इंच नीचे आते हैं। अब हम इस लाइन को यहाँ से कट कर लेंगे। अब हम इसमें से बैक का पार्ट अलग कर लेंगे और जो हमने राउंड आर्म होल के लिए निशान लगाया था फ्रंट के लिए, उसे हम कट कर लेंगे। अब हम अपना बॉटम पार्ट बनाएंगे। इसके लिए मैंने फैब्रिक को डबल फोल्ड में रख लिया है और जो हमारी फुल लेंथ है वो 46 है। 46 में से हम बॉटम पार्ट माइनस कर लेंगे, 31 आएगा और 1 इंच मैं यहाँ पे एक्स्ट्रा ले लूँगी, तो 32 पे मैं हर जगह पे निशान लगाऊंगी इस तरीके से और इसे हम सीधी लाइन से ड्रॉ कर लेंगे।
अब इसे हम कट कर लेंगे। ये हमारा फ्रंट पार्ट है और बैक के लिए भी हम इसी साइज़ का एक और कट करेंगे। ये हमने दोनों बॉटम पार्ट कट कर लिए हैं और अब हम स्टेप कट करेंगे। स्टेप की जो मैंने लेंथ रखी है वो तैयार हमारी फोर्टीन है तो वन इंच मैंने एक्स्ट्रा रखी है। विड्थ हमारी थ्री है और ऐसे ही मैंने दो स्टेप कट कर लिए हैं। हमने हॉल्टर नेक की कुर्ती की कटिंग कर ली है। सारे पार्ट इसके कट कर लिए हैं और अब हम इसे सिलना स्टार्ट करेंगे। अब सबसे पहले जो हमारा फ्रंट पार्ट है बॉडीज़ का, इसमें हम पट्टी लगाएँगे। ये हमने इस तरीके की पट्टी कट की है तो हम इसे इस तरीके से सीधे के ऊपर सीधा रख के ऐसे इसे रख के इसमें सिलाई लगा लेंगे। हाफ़ इंच से थोड़ा सा कम छोड़ के हम यहाँ पे सिलाई लगाएँगे। ये देखिए हमने यहाँ इसमें साइड से सिलाई इस तरीके से लगा ली है और अब हम इसे नाप लेंगे। ये हमारा फिफ्टीन आ रहा है तो हम यहाँ से साढ़े चार पे निशान लगाएँगे और इस साइड से भी हम साढ़े चार पे निशान लगाएँगे। यहाँ पे हमारी स्टेप्स लगेंगी इस तरीके की, ये देखिए। यहाँ पे हम इसे रख के इसमें सिलाई लगा देंगे दोनों साइड से। ये देखिए इस तरीके से हमने दोनों साइड से स्टेप्स को लगा दिए हैं। और अब हम इसे डबल फोल्ड करके अंदर को फोल्ड करके हैमिंग कर लेंगे। इस तरीके से देखिए, डबल फोल्ड हम करेंगे इसे और इसमें हम हैमिंग कर लेंगे। आप चाहें तो इसमें मशीन भी रख सकते हैं और ऐसे ही हम अपने बैक पार्ट में भी इस तरीके से बैक पार्ट को रखेंगे। और निशान मैंने यहाँ पे लगा लिए हैं जहाँ पे मुझे स्टेप्स लगानी है। अब हम दूसरे पार्ट में भी इसी तरीके से स्टेप्स को जोड़ देंगे। इस तरीके से रख के हम इसमें सिलाई लगा देंगे। अब हम अपना बॉटम पार्ट बनाते हैं। अब हम बॉटम पार्ट में विड्थ साइड से, ये हमारी फैब्रिक की लेंथ है और ये विड्थ है। विड्थ साइड से हम यहाँ पे फाइव नंबर की एक सिलाई लगाएँगे। और जो हमने ये सिलाई लगाई है फाइव नंबर की, इस थ्रेड को हम इस तरीके से धीरे धीरे खींचते रहेंगे और फैब्रिक को हम इस तरीके से साइड करेंगे जिससे हमारी गैदर्स बनती रहेंगी। और गैदर्स हमारा बॉडीज पार्ट के बॉटम पार्ट तक आ जानी चाहिए, उतनी हम इसमें गैदर्स देंगे।
इसी तरीके से हम दूसरे पार्ट में भी गैदर्स देंगे और अब हम अपना बॉडीज पार्ट इसमें रखेंगे। ये बिल्कुल इसके बराबर आ रहा है तो हम इसे सीधे के ऊपर सीधा रख के सिलाई लगा देंगे और ऐसे ही हम अपना दूसरा पार्ट भी तैयार कर लेंगे। अब हमने दोनों साइड से, फ्रंट और बैक दोनों साइड से गैदर्स को ज्वाइन कर लिया है और अब हम इसमें साइड से सिलाई दे देंगे। मैंने फैब्रिक को उल्टा कर लिया है और इसे हम इस तरीके से साइड से दोनों साइड सिलाई देंगे।